गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आपकी पर्यावरण की टीचर अनुराधा राजपूत और आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ पर्यावरण का पाठ 19 जिसका नाम है किसानों की कहानी बीज की जुबानी। तो इस पाठ में हम दामजी भाई के बारे में पढ़ेंगे, जो कि गुजरात के वानगाम में रहते थे और वो किस तरह से खेती करते थे और उनका जो बेटा था वो किस तरह से खेती करता था। दोनों के खेती करने के तरीके में क्या बदलाव हुआ, उससे क्या फ़ायदा हुआ, क्या नुकसान, और इन सब के बारे में हम इस पाठ में पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। मैं हूँ नन्ना बाजरा। बहुत साल पहले सन 1940 में मुझे लकड़ी के इस सुंदर बक्से में रखा गया था। आज मैं तुम्हें अपनी कहानी सुनाना चाहता हूँ। यह सिर्फ मेरी नहीं, मेरे किसान दामजी भाई के परिवार की भी कहानी है। अगर आज ना सुनाई तो शायद फिर कभी ना सुना पाऊँ। ये जो कहानी है ये 1940 की है, जब जो बाजरे का बीज था उसे दामजी भाई ने एक सुंदर से लकड़ी के बक्से में रखा था और वही बीज अपनी पूरी कहानी सुना रहा है। मैं जन्मा था गुजरात के वानगाम में। उस साल बाजरे की फसल बहुत अच्छी हुई थी। गांव में त्योहार का माहौल था। हमारा इलाका अनाज, साग, सब्जी के लिए बहुत मशहूर था। दामजी भाई हर साल अच्छी फसल के कुछ बीज अगले साल के लिए रखा करते थे। इसी तरह हम बीजों का वंश चलता। सूखी लौकी को मिट्टी से लीपकर उसमें बीजों को रखा जाता, मगर उस साल दामजी भाई ने हम बीजों को रखने के लिए छोटे छोटे खानों वाला मजबूत लकड़ी का एक सुंदर बक्सा अपने हाथों से बनाया। हमें कीड़ों से बचाने के लिए उसमें नीम की पत्तियां बिछाईं। तब और बीजों के साथ मैं भी यहीं रहने लगा। उस समय दामजी भाई के सभी चचेरे भाई भी उनके साथ ही रहते थे। गांव वाले एक दूसरे के खेतों में हाथ बांटते। जब नई फसल तैयार हो जाती तो सब साथ साथ त्योहार मनाते। तब के खाने पीने की तो बात ही अलग थी। सर्दियों में खेत में ही ताज़ी सब्जियों को मसालों के साथ एक मटके में भरते और उसको सील बंद कर देते। कोयले के अंगारों में मटके को उल्टा रखकर सब्जी को पकाया जाता। इस पकी सब्जी को कहते हैं उंधियू। गुजराती में उंधियू का मतलब है उल्टा।
ये जो आप देख रहे हैं मटके में उंधियू पकाया जा रहा है। उंधियू के साथ मिट्टी के चूल्हे में पकी बाजरे की रोटियों की सौंधी खुशबू, वाह! साथ में घर के दूध का मक्खन, दही और जितनी चाहें उतनी छाछ। तरह तरह की सब्जियां, अनाज अलग अलग मौसम में उगाई जाती थी। किसान अपनी ज़रूरत के अनाज, सब्जी घर में रखकर बाकी का शहर के दुकानदारों को बेच देते। अनाज और सब्जियों के अलावा कभी कभी थोड़ी कपास भी उगाई जाती। सूत की कताई और बुनाई भी घर में ही चरखों और करघों पर की जाती थी। उस समय जो किसान थे वो अनाज और सब्जियां भी उगाते थे और इसके साथ साथ चरखों और करघों पर सूत की कताई और बुनाई भी करते थे। बदलाव, लेकिन समय के साथ कुछ कुछ बदलाव भी होते गए। कुछ सालों में गांव में कई बदलाव आए। कुछ जगहों पर नहर का पानी पहुंच गया। कहते थे दूर किसी बड़ी नदी पर बनाए बांध से यह पानी यहाँ लाया गया था। फिर बिजली भी पहुंच गई, बस बटन दबाओ तो रोशनी। धीरे धीरे सभी लोग एक दो तरह गेहूं और कपास की ही फसल उगाने लगे, जिन्हें बेचकर ज़्यादा फायदा हो। दामजी भाई के खेतों से हम ज्वार, बाजरे और साग सब्जियों की तो छुट्टी ही हो गई। किसान बीजों को भी बाजार से खरीदने लगे। लोग कहते थे नई तरह के बीज हैं। अब किसानों को पुराने बीज रखने की ज़रूरत नहीं थी। अब तो खास मौक़ों पर ही मिलकर खास खाना पकाया जाता। सब पुराने खाने के स्वाद को याद करते, मगर बीज ही बदल गए तो स्वाद कैसे ना बदले। फिर बाजार से खरीदी सब्जी से घर की ताज़ी सब्जी का मज़ा थोड़े ही आ सकता है। दामजी भाई अब बूढ़े हो गए थे। उनका बेटा हंसमुख खेती और घर का जिम्मा संभालने लगा। हंसमुख खेती से खूब मुनाफा कमा रहा था। उसने अपने पुराने घर को नया बनाया, खेती में भी नई नई चीज़ें लाया, पानी के लिए बिजली का पंप लगाया, शहर में आने जाने के लिए मोटरसाइकिल खरीद ली और ज़मीन जोतने के लिए ट्रैक्टर। जो काम करने में बैलों को कई दिन लगते थे, वह काम ट्रैक्टर कुछ ही समय में कर लेता। हंसमुख कहता, अब हम सोच समझ कर खेती कर रहे हैं, वही उगा रहे हैं जो बाजार में बेचा जा सके। मुनाफे के पैसों से हम अपना जीवन सुधार सकते हैं और ज़्यादा तरक्की कर सकते हैं। मगर बक्से में पड़े हम पुराने बीजों को ऐसी तरक्की पर शक था। हम तो सोचते ही रह गए, यह कैसी तरक्की, हमारी और बैलों की तो छुट्टी ही हो गई। ट्रैक्टर ने खेत पर काम करने वाले लोगों को भी बेरोजगार कर दिया।
खर्चे पर खर्चा। अगले बीस सालों में बहुत से बदलाव आए। गाय बैल नहीं तो गोबर की खाद भी नहीं। हंसमुख ने नई महँगी खाद डालनी शुरू कर दी। नए बीज ऐसे थे कि उनसे उगी फसल पर जल्दी कीड़े लग जाते। फसल पर दवाइयों का छिड़काव भी करना पड़ता। उफ, क्या बदबू थी उनकी। हंसमुख का काफ़ी पैसा इन सब पर खर्च होने लगा। नहर का पानी कम हो रहा था। अब हंसमुख के गाँव में सभी ने अपने अपने पंप लगाकर ज़मीन के बहुत नीचे से खूब पानी सींचा। खर्चे पर खर्चे, मुनाफे का पैसा बैंक के कर्जे में कटने लगा। मुनाफा भी क्या, जब सभी लोग कपास उगाते तो कपास की कीमत भी कम ही मिलती। एक ही तरह की फसल बार बार उगाने से और दवाइयों ने जैसे ज़मीन की जान ही खींच ली थी। खेती करना और उससे अपना गुजारा चलाना अब मुश्किल होता जा रहा था। हंसमुख भी पहले जैसा ना रहा, चिड़चिड़ा हो गया। उसका जवान बेटा परेश पढ़ लिख कर खेती का काम नहीं करना चाहता। बैंक का कर्जा चुकाने के लिए ट्रक ड्राइवर का काम करने लगा। कभी रात रात भर घर नहीं लौटता, कभी हफ़्ते भर भी नहीं। परसों घर आया तो कुछ ढूँढने लगा। माँ से पूछा, बा, दादाजी का वह पुराना बीजों का बक्सा कहाँ है? ट्रक को ठीक करने वाले औज़ार रखने के काम आएगा। तो इस कहानी में ये बताया गया था कि जो दामजी भाई थे, जो गुजरात में जन्मे थे, वो किस तरह से खेती करते थे। वो खेती के बीजों को बचा कर रखते थे, जिससे वो अगली साल दोबारा इन्हीं बीजों को बोकर अच्छी फ़सल प्राप्त कर सकें। और गाँव में सब लोग फ़सल काटने के समय त्यौहार मनाते थे, मिलजुल कर खाना खाते थे और पकाते थे। लेकिन जैसे जैसे समय बदलता गया तो जो दामजी भाई का बेटा था हंसमुख, उसने खेती करने के तरीके में काफ़ी बदलाव लाए। हल की जगह अब ट्रैक्टर का इस्तेमाल होने लगा। खाद की जगह अब रासायनिक खाद और कीटनाशक ने ले ली थी।
मंगलवार 18 दिसंबर 2007 आंध्र प्रदेश। यहाँ के कई किसान खेती में हुए घाटे के कारण बैंक का कर्जा नहीं चुका पाए हैं। उन्हें जेल भेज दिया गया है। ऐसे ही एक किसान है नालाप्पा रेड्डी। उन्होंने बैंक से चौबीस हज़ार रुपये कर्जा लिया था। यह कर्जा चुकाने के लिए उन्होंने साहूकार से भी भारी ब्याज पर कर्जा लिया। कुल चौंतीस हज़ार रुपये देकर भी उनका सारा कर्जा ना पूरा हुआ। वे कहते हैं, ये बैंक किसानों को तो छोटा सा कर्जा ना चुकाने पर जेल भेज रहे हैं, पर बड़े व्यापारी उद्योगपति जो करोड़ों का कर्जा नहीं चुकाते, उन्हें कुछ नहीं कहते। देश के सैकड़ों किसान की खेती में हुए घाटे की कहानी आंध्र प्रदेश के नालप्पा रेड्डी जैसी है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार इन्हीं कारणों से सन उन्नीस से सन 2005 तक डेढ़ लाख किसान अपनी जान खुद ले चुके हैं। यह संख्या शायद इससे भी ज़्यादा हो। दहरी गाँव, भास्कर भाई की बाड़ी। हमें दूर से ही नारियल के पेड़ दिख गए। बाप रे, एक नारियल के पेड़ पर कितने सारे नारियल। हमें लगा वे तो ज़रूर बाज़ार से खरीदे महँगी खाद का इस्तेमाल करते होंगे, पर बाड़ी में घुसते ही हम हैरान रह गए। पूरी ज़मीन पर सूखे पत्ते, खरपतवार और जंगली घास फूस। कुछ पेड़ों की एक आध सूखी शाखा देखकर लगा उसे कीड़ों ने खाया है। बीच बीच में रंग बिरंगे पत्तों वाले पौधे। किस लिए? हमने पूछा तो भास्कर भाई ने बताया कि इन पौधों की जड़ें ज़मीन के बहुत अंदर नहीं जाती। जब इनके पत्ते मुरझाने लगते हैं तो वे जान जाते हैं कि बाड़ी के इस भाग को पानी देने की ज़रूरत है। उन्होंने बताया कि फैक्ट्री में बनी खाद का इस्तेमाल नहीं करते, उनकी ज़मीन उपजाऊ बनती है जड़ों, पत्तों, शाखाओं के सड़ने से और केंचुओं से। ध्यान से ज़मीन को देखा तो केंचुए देखे, कितने सारे केंचुए ही केंचुए थे। पूरे फार्म में शायद लाखों होंगे। भास्कर भाई ने बताया, ये केंचुए ज़मीन में छेद बनाते रहते हैं जिससे ज़मीन पोली हो जाती है। इन केंचुओं के मल से ज़मीन उपजाऊ बनती है। फिर प्रवीण ने शहर में रहने वाले अपने चाचा के बारे में बताया। उन्होंने एक गड्ढा खोदा जिसमें केंचुओं को रखा है। वे रसोई घर का सारा कचरा, सब्ज़ी के फल के छिलके उस गड्ढे में डाल देते हैं। इस तरह गड्ढे में खाद बनती रहती है। कचरे का अच्छा इस्तेमाल भी हो जाता है और बाज़ार की खाद से ज़्यादा अच्छी और सस्ती खाद भी मिल जाती है। फिर हमने इस फार्म में उगे कई फल भी चखे, मज़ा भी आया और एक अलग तरह की खेती के बारे में भी जाना। इस प्रकार इस पाठ में हमने पढ़ा कि जो दामजी भाई जो गुजरात में रहते थे, वो किस तरीके से खेती करते थे और उनका जो बेटा था हसमुख, वो एक अलग तरीके से खेती करता था। तो दोनों के खेती करने में अंतर और तरीके को हमने जाना। धन्यवाद। आशा है आपको ये पाठ समझ में आया होगा।